कल्यान यूँ तो ये वो पुस्तक है जो सबसे ज्यादा छपती है गीता प्रेस गोरकपुर में लेकिन ये छपती कैसे है ये तो आपको फिनिश प्राड़क्त और उसका आउटपुट देखता है लेकिन अब कैसे इसकी पूरी प्रक्रिया होती है वो आपको बताते हैं मैं एक ऐसी ही मशीन में हूँ जिसे हाल ही मिलाया गया है पुरानी प्रेस में बड़ी-बड़ी मशीने लगी है लेकिन अब तकनीक के साथ गीता प्रेस भी आगे बढ़ रहा है राजे शर्मा जी हमें ये बताईए कि नई पुस्तके जो आ रही है उसमें किस तरह से नई मशीनों का इस्तमाल है बिल्कुल ये हमारी जापान की मशीन है ये कोमोरी है और चार यूनिट की छपाई ये बहुत तेजी से करती है पहले कितना समय लगता था अभी क्या अंतर है और ये अंतर क्यूं किया है गोरगपुर ने इसलिए किया है कि हमारा गीता प्रेस अपनी क्वालिटी किताबों की क्वालिटी अच्छी बने अच्छी से अच्छी पुस्तक लोग ग्राकों के पास जाए हमारी चप करके हमारा में खुद देश यही है यह प्रोसेस तो हमें एक्स्प्लेइन करें यह हमारा साधा पेपर वहां से फिटिंग हो रही है यह चार कलर की कॉंबिनेशन है यह परते की उनिक से पेपर गुजर रहा है और सारे कलर इसमें मैचिंग होके छप रहे हैं वहां आगे जो है डिलेवरी दम दे देते हैं आप देखें चलते हुए मुसीन को और वहां छपाई आपको दिखाई देगे छपाई तो होती है लेकिन उसके साथ क्या-क्या ध्यान में रखा जाता है क्वालिटी, कॉंटेंट और जो शब्दों का इस्तमाल है वो एक ही रहते हैं कि बदले भी रहा हमारा हिंदी प्रोसेस है, किताब बनने के बाद उसके उपर से हम जैकेट लगाते हैं वो चाप रहे हैं इसमें खासियत क्या होती है और कितनी चुनोतियां होती है यह चुनोतियां बहुत है, इस्तनी हाई स्पीट की मसीन है अगर आप इसमें जराबी गलती करेंगे तो सारा गलती जल्दी जल्दी छप जाएगा पूरी सावधानी के साथ चेक करके अच्छी से अच्छी छपाई निकालने का उद्देश से रहता है यहां पर सारे करमचारी आपस में क्या बात करते हैं? काम के तोर पर स्वरूप है और उसके साथ साथ इस काम में ही भगवान के स्वरूप को जनता तक पहुँचाना भी इसी कारे का एक रूप है कैमरा परसन सूरज पांटे के साथ मनोग्या लोईवाल गीता प्रेस गोरखपुर एबीपी नियूज आपको रखे आगे